नमस्कार मित्रों, जैसा कि कल हम लोग UP GIC इतिहास विषय के 2017 के हल प्रश्न पत्र को देख रहे थे तो 50 क्वेश्चन हम लोग देखे थे। आइए आज उसके आगे जो क्वेश्चन बचे हैं उनको देखते हैं। इक्यावन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से नाट्यशास्त्र का रचयिता कौन था? ऑप्शन आपके समक्ष है। इसका जो सही उत्तर है वह होगा ऑप्शन सी भरत मुनि। निम्नलिखित में से जो नाट्यशास्त्र के रचयिता हैं वे भरत मुनि हैं। आइए इसकी व्याख्या पर विचार करें। इसका व्याख्या दिया हुआ है, नाटकों के संबंध में शास्त्रीय जानकारी को नाट्यशास्त्र कहते हैं। नाट्यशास्त्र कहते हैं। इस जानकारी का सबसे पुराना ग्रंथ भी नाट्यशास्त्र के नाम से जाना जाता है। इसके रचयिता भरत मुनि थे। भरत मुनि का काल 400 ईस्वी के निकट माना जाता है। व्याख्याओं पर विशेष ध्यान दीजिए, क्योंकि रिपीट क्वेश्चन दो परसेंट चार परसेंट होगा, लेकिन जो नए क्वेश्चन बनेंगे यहीं से बन सकते हैं। जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि नाट्यशास्त्र किससे संबंधित पुस्तक है, तो नाटकों के संबंध में नाट <clears throat> तो इस तरह से प्रश्न बनेगा। भरत मुनि का काल कालक्रम क्या है, तो आप इसको याद रखिए, तैयार करिए। आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, तहकीक हिंद के लेखक थे। तहकीक हिंद के लेखक कौन थे? तो इसका नाम एक किताब का इसका एक नाम और है, इसे तारीख़ हिंद भी कहते हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा वह होगा ऑप्शन ए अलबरूनी। आइए इसके व्याख्या पर विचार करें। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान अलबरूनी था। इसका जन्म नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में हुआ था। वह रीवा खीवा प्राचीन ख्वारिज्म देश का रहने वाला था। वह महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। अलबरूनी मात्र इतिहासकार ही नहीं था, उसके ज्ञान और रुचियों की व्याप्ति जीवन के अन्य क्षेत्रों तक थी, जैसे खगोल विज्ञान, भूगोल, तर्कशास्त्र, औषध विज्ञान, गणित तथा धर्म और और धर्मशास्त्र। इन्हीं रुचियों ने उसे भारत की तत्कालीन धार्मिक सांस्कृतिक स्थिति के बारे में ज्ञान प्राप्त करने के लिए प्रेरित किया। उसने संस्कृत का अध्ययन किया और अनेक संस्कृत रचनाओं का उपयोग, जिसमें ब्रह्मगुप्त, बलभद्र तथा वराहमिहिर की रचनाओं का विशेष रूप से उल्लेखनीय है। उसके उसने जगह जगह भगवत गीता, विष्णु पुराण तथा वायु पुराण के तथ्यों को उद्धृत किया है। अलबरूनी ने अरबी भाषा में तहकीक हिंद की रचना की थी। सर्वप्रथम सचाऊ ने अरबी भाषा में इस ग्रंथ का अनुवाद किया। इसके बाद हिंदी में इसका अनुवाद रजनीकांत शर्मा द्वारा किया गया। तो यहाँ से अलबरूनी से महत्वपूर्ण प्रश्न पूछता है और हर परीक्षा में इतिहास से संबंधित जो प्रश्न होते हैं उसमें ज़रूर अलबरूनी से प्रश्न आता है, या तो किताब के नाम से। अभी पीजीटी जो एग्जाम हुआ उसमें पूछा गया था तहकीक हिंद की भाषा कौन है, तो अरबी है। तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि अरबी से अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया, तो सचाऊ ने किया। और इसका अनुवाद हिंदी में किसने किया, तो रजनीकांत शर्मा ने किया। तो इसे आप देख लीजिएगा, क्योंकि यह भारत पर तुर्कों के आक्रमण की सबसे महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला अलबरूनी का तहकीक हिंद पुस्तक है। आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न संख्या जो पचास है वह तिरपन है। अक्ता वह भूमि होती थी जिस पर, जिसकी आय पर नागरिक प्रशासन का नियंत्रण था, सैन्य प्रशासन का नियंत्रण था, काजी का नियंत्रण था, वक्फ का नियंत्रण था। इसका सही उत्तर बताएं। इसका जो सही उत्तर होगा, जैसा कि यहाँ से भी प्रश्न बनता है, इसका तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, सैन्य प्रशासन का नियंत्रण था। तो अक्ता का प्रथा का जो शुरुआत भारत में किया गया वह इल्तुतमिश के द्वारा किया गया। आइए इसकी व्याख्याओं पर विचार करते हैं। अक्ता भूमि का वह खंड होता था जिससे प्राप्त होने वाला राजस्व सैनिकों के वेतन के बदले उन्हें प्राप्त होता था। तो अक्ता भूमि का वह खंड था कि उस पे जो लगान मिलती थी, वह राजस्व जो मिलता था वह सैनिकों के वेतन के बदले उन्हें मिलता था। आइए प्रश्न, अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या, प्रश्न संख्या जो है चौवन है। सुल्तान इल्तुतमिश के शासनकाल में न्याय चाहने वाले व्यक्ति को पहननी पड़ती थी लाल पोशाक, काली पोशाक, सफ़ेद पोशाक, हरी पोशाक। सही उत्तर का आप लोग चयन करें। सही उत्तर है ऑप्शन ए, लाल पोशाक। आइए इसकी व्याख्या पर देखें क्या दिया हुआ है। सुल्तान इल्तुतमिश के काल में न्याय चाहने वाले व्यक्ति को लाल पोशाक धारण करना पड़ता था। रजिया सुल्तान ने भी उत्तराधिकार के विषय में लाल कपड़े को धारण कर दिल्ली की आम जनता के बीच न्याय हेतु गुहार लगाई थी। और यहाँ से प्रश्न ये भी बढ़ सकता है, दिल्ली सल्तनत का पहली ऐसा सुल्तान थी, महिला सुल्तान रजिया है, और रजिया के उत्तराधिकार के प्रश्न पर उसका चयन पहली बार दिल्ली की आम जनता ने किया था। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पचपन है कि अलाउद्दीन खिलजी ने किस राजा को नौसारी की जागीर व राय रायन की उपाधि दी थी? तो इसका सही उत्तर है, आप लोग चयन करें, इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, देवगिरी के रामचंद्र देव। आइए इसकी व्याख्या पर विचार करें। अलाउद्दीन खिलजी का दक्षिण भारत पर पहली बार बारह सौ छियानवे ईस्वी में आक्रमण हुआ था। उसने यह आक्रमण जलालुद्दीन खिलजी के शासनकाल में देवगिरी के तत्कालीन शासक रामचंद्र देव पर किया। इस युद्ध में रामचंद्र देव पराजित हुआ और प्रतिवर्ष इलीचपुर की आय दिल्ली भेजने का वायदा किया। इस युद्ध में अलाउद्दीन ने लूट से अत्यधिक धन प्राप्त किया था। आइए अगले प्रश्न की तरफ चल, कुछ अन्य महत्वपूर्ण यहाँ पे तथ्य दिया हुआ है जो परीक्षा के आगामी जीआईसी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। जो दिया है, दिल्ली को कर न भेजने के कारण रामचंद्र देव के विरुद्ध अलाउद्दीन ने 1307 ईस्वी में मलक काफूर के नेतृत्व में एक सेना भेजी। तो इसे आप तैयार रखिएगा कि मलिक काफूर के नेतृत्व रामचंद्र जब अपने शासक बना अलाउद्दीन खिलजी, तो उसने 1307 में किसको, किसके नेतृत्व में सेना भेजी थी रामचंद्र देव के विरुद्ध? तो मलिक काफूर के नेतृत्व में। और ये भी प्रश्न बन सकता है कि मलिक काफूर उसके किस अभियान में प्राप्त हुआ था अलाउद्दीन खिलजी को? तो गुजरात अभियान में। उसको इसका एक नाम है मलिक काफूर का हजार दिनारा। यहाँ से प्रश्न की हजार दिनारा कौन, किसको, किसका उपनाम था? तो मलिक काफूर का। अगला प्रश्न दिया है, रामचंद्र देव पराजित हुआ और उसे दिल्ली लाया गया। अलाउद्दीन ने रामचंद्र देव को राय रायन की उपाधि दी थी, तो यह भी दी और उसका राज्य वापस कर दिया। और बारह, तेरह सौ बारह ईस्वी में मलिक काफूर ने रामचंद्र के पुत्र शंकर देव के विरुद्ध भी एक अभियान का नेतृत्व किया था। तो ये भी महत्वपूर्ण फैक्ट है, आप इसे तैयार कर लें। प्रश्न संख्या अगला देखते हैं, छप्पन जो दिया हुआ है कि अलाउद्दीन खिलजी को काफूर नामक दास कहाँ से प्राप्त हुआ। जैसा कि अभी अब इसका व्याख्या हम बता रहे थे आपको, तो आपको आंसर पता ही चल गया है। इसका जो उत्तर होगा ऑप्शन सी गुजरात। आइए इसका देखें व्याख्या में क्या दिया हुआ है। तो व्याख्या में दिया है, मलिक काफूर अलाउद्दीन खिलजी का एक योग्य सेना नायक था। उसको अलाउद्दीन ने अपनी गुजरात विजय के दौरान प्राप्त किया था। इसे एक हजार स्वर्ण दिनारों में प्राप्त किया गया था, इसलिए इसे हजार दिनारी भी कहा जाता था। आइए कुछ और तथ्य दिया हुआ है। तेलंगाना का शासक रुद्र प्रताप देव द्वितीय ने मलिक काफूर को विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा दिया था। अलाउद्दीन ने दक्षिण विजय का श्रेय मलिक काफूर को था, तो कोहिनूर हीरा कौन दिया था अला मलिक काफूर को? तो रुद्र प्रताप प्रताप रुद्रदेव द्वितीय ने दिया था। और कहाँ से मिला था? तो तेलंगाना की खानों से। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलें। प्रश्न संख्या सत्तावन है, दीवाने मुक्त खराज की स्थापना किसने की? ऑप्शन आपके समक्ष है, सही उत्तर का चयन करें। इसका सही उत्तर जो होगा वह है ऑप्शन ए अलाउद्दीन खिलजी। आइए इसके व्याख्या पर विचार करें। अलाउद्दीन खिलजी ने एक पृथक विभाग दीवान मुक्तराज की स्थापना की। इस विभाग का कार्य राजस्व की जांच करना तथा बकाया लगान की वसूली करना था, यानी राजस्व से संबंधित था। आइए अगले प्रश्न पे विचार करें। प्रश्न संख्या अट्ठावन है, निम्न में से किस सुल्तान ने दीवाने कोही की स्थापना की थी? मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक, महमूद शाह। इसका सही उत्तर का आप चयन करें। इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन ए मोहम्मद बिन तुगलक। आइए व्याख्या पर विचार करें। दीवाने अमीर कोही नामक विभाग जो कि कृषि से संबंधित था, मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा स्थापित किया गया। इस विभाग का कार्य मालगुजारी व्यवस्था को ठीक प्रकार से चलाना और भूमि पर खेती न हो रही हो तो उसे खेती योग्य बनाना था। आइए कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य दिया है। फिरोज तुगलक ने बेरोजगार व्यक्तियों को रोजगार देने के लिए दिल्ली में एक रोजगार दफ्तर खुलवाया, तो ये भी महत्वपूर्ण तथ्य तैयार रखिएगा आप। अनाथों, विधवाओं और गरीबों के भरण पोषण के लिए दीवान खैरात की स्थापना की, यानी कि यहाँ से भी कि दीवान खैरात की स्थापना किसने किया, तो किसने किया, तो यहाँ से बन सकता है कि दीवान खैरात की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने किया था। फिरोज शाह तुगलक से महत्वपूर्ण प्रश्न आते हैं। और अगला है निर्धनों एवं वृद्धों की सामाजिक सुरक्षा के लिए दीवान ए इस्तहाक पेंशन विभाग की स्थापना की गई। ये भी दीवान इस्तहाक की स्थापना जो पेंशन विभाग था, इसकी स्थापना भी फिरोज शाह तुगलक ने किया था। और दीवान अर्ज की स्थापना बलबन ने किया था। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसे तैयार रखिएगा। दीवान अर्ज की स्थापना बलबन ने किया था और दीवान अर्ज सैनिक प्रशासन से संबंधित था, सैन्य विभाग से। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न संख्या छप्पन है, रेहला का लेखक कौन था? उत्तर आपके समक्ष है, आप सही उत्तर का चयन करें। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए इब्न बतूता। आइए इसके व्याख्या पर ध्यान दें। इब्न बतूता मोरक्को अफ्रीका का निवासी था। यह मुहम्मद तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। इब्न बतूता ने रेहला में मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल का वर्णन किया है। तो यहाँ से कि कहाँ से निवासी था। इस बार जो पीजीटी का एग्जाम हिस्ट्री का हुआ है उसमें प्रश्न बना था वहाँ प्रश्न बना था कि इब्न बतूता अफ्रीका के किस तरफ का, किस अफ्रीका के किस तरफ का से आया था कि या निवासी था, जैसे पूर्वी अफ्रीका, पश्चिमी अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अफ्रीका और दक्षिणी अफ्रीका। तो इसका जो सही उत्तर होगा वह जो आया था वह उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अफ्रीका से आया था। तो इसे भी आप ध्यान रखिएगा। आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं। जैसा कि ये रिपीटेड प्रश्न है, साठ नंबर, दीवाने कोई संबंधित था। तो आपको अभी आगे बताया गया है कि दीवाने को ही मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा स्थापित किया गया था, जिसका संबंध कृषि विभाग से बा, जिसे कृषि विभाग से संबंधित था। तो यहाँ दिया है दीवाने कोई का सम, कोई संबंधित था कृषि विभाग से। आइए इसके व्याख्या पर ध्यान दें। मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि की उन्नति के लिए एक नए विभाग दीवाने अमीर ए कोही की स्थापना की। इस विभाग का मुख्य कार्य कृषकों को प्रत्यक्ष सहायता देकर अधिक भूमि कृषि कार्य के अधीन लाना था। साठ वर्ग मील की भूमि का एक लंबा टुकड़ा इस कार्य के लिए चुना गया। भूमि पर कृषि सुधार किए गए और फसल चक्र के अनुरूप हेर फेर के साथ विभिन्न फसलों की खेती की गई। तो इसे आप तैयार रखिएगा कि कितने वर्ग मील भूमि को रखी गई थी, तो साठ वर्ग मील। आइए अगले प्रश्न के तरफ बढ़ते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु किस अभियान के समय हुई थी? तो इसका जो सही उत्तर आप चयन करें, वारंगल, थट्टा, तेलंगाना, कांगड़ा। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी थट्टा। और ये इसके व्याख्या को देखते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु थट्टा सिंध अभियान के दौरान हुई थी। उसकी मृत्यु पर ही बदायूनी ने कहा था कि सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को सुल्तान से मुक्ति मिली। यह किसका कथन है पूछा जा सकता है, तो बदायूनी का। और थट्टा किस प्रांत में था, तो सिंध में। तो आप इसे तैयार करें। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न साठ नंबर, बासठ नंबर प्रश्न है, तैमूर के आक्रमण के समय दिल्ली के, दिल्ली में सुल्तान कौन था? तो ऑप्शन है अबू बक्र शाह, खिज्र खां, गयासुद्दीन तुगलक शाह और ऑप्शन डी नासिरुद्दीन महमूद तुगलक। तो इसका सही उत्तर का आप चयन करें। इसका जो सही उत्तर होगा वह है ऑप्शन डी नासिर मुहम्मद महमूद तुगलक। तैमूर का आक्रमण से संबंधित जो व्याख्या है उस पर विचार कर लें। भारत पर तैमूर का आक्रमण वस्तुतः तुगलक शासक नासिरुद्दीन महमूद तेरह सौ चौरानवे से चौदह सौ बारह ईस्वी के काल के समय में तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में हुआ था। भारत पर आक्रमण करने के उद्देश्यों को तैमूर ने स्वयं स्पष्ट किया था। उसमें से एक था काफिरों से युद्ध तथा उनका विनाश तथा दूसरा था धन प्राप्ति। जनवरी तेरह सौ निन्यानवे को तैमूर फिरोजाबाद, मेरठ, हरिद्वार, कांगड़ा और जम्मू होता हुआ जम्मू होता हुआ वापस लौटा। जाने से पहले उसने खिज्र खां को मुल्तान, दीपालपुर और लाहौर का सूबेदार नियुक्त किया। यही खिज्र खां जो होगा आगे, यही सैयद वंश का संस्थापक होगा। आप यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, सैयद वंश की स्थापना किसने किया था? तो खिज्र खां ने। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तिरसठ है, निम्नलिखित में से कौन दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश था? तो इसका सही उत्तर का चयन करें। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, लोदी वंश। लोदी वंश का अंतिम शासक जो था वह था इब्राहिम लोदी। आइए इसके व्याख्या पर विचार करें। दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश लोदी वंश था। इस वंश की स्थापना बहलोल लोदी ने चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में की थी। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि एक लोदी सुल्तान जो सिंहासन पर न बैठकर कालीन पर बैठता था वह था। सही ऑप्शन का आप चयन करें। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बहलोल लोदी। आइए इसके व्याख्या पर विचार करें। बहलोल लोदी लोदी ने लोदी वंश की स्थापना की थी। वह बहुत साधारण व्यक्तित्व का था। वह सिंहासन पर न बैठकर कालीन पर बैठता था। तो आइए अब लोदी वंश से तीन शासकों की बात मैं कर चुका। एक तो आप जान गए कि उसका सबसे लास्ट वंश जो है दिल्ली सल्तनत का लोदी वंश है। लोदी वंश की स्थापना बहलोल लोदी ने किया है और आगरा शहर की स्थापना इसका पुत्र जो सिकंदर लोदी था वह किया था 1504 में। और एक प्रश्न ये भी है कि लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो इब्राहिम लोदी था, जो बाबर से 1526 ईस्वी में पानीपत के युद्ध में मारा गया था। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या पैंसठ है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सल्तनत की राजधानी दिल्ली से आगरा स्थानांतरित की थी? तो इसका भी आपको व्याख्या बता रहा था। इसका सही उत्तर होगा आगरा की स्थापना 1504 में किया था सिकंदर लोदी। यही अपनी राजधानी जो था दिल्ली से आगरा ले गया। तो आइए इसके देखें व्याख्या को क्या दिया हुआ है। इसकी व्याख्या तो आपके समक्ष है। बहलोल लोदी ने अपनी मृत्यु से पहले ही अपने तीसरे पुत्र निजाम खां को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया कर दिया था, किंतु सरदारों ने इसका विरोध किया, जिसका मुख्य कारण यह था कि निजाम खां की मां जयबंद एक सुनार की पुत्री थी। कुछ शक्तिशाली सरदारों ने निजाम खां का साथ दिया और 17 जुलाई चौदह सौ नवासी को निजाम खां सुल्तान सिकंदर के नाम से सिंहासन पर आरूढ़ बैठा। वह दिल्ली वंश का महानतम शासक था। देखिए यहाँ व्याख्या दिया है, वह 1504 ईस्वी में सिकंदर लोदी ने राजस्थान के शासकों पर नियंत्रण के ध्येय से यमुना नदी के किनारे आगरा नामक नवीन शहर बसाया और इसे अपनी राजधानी बनाई। सिकंदर शाह अत्यधिक परिश्रमी, उदार एवं न्यायप्रिय था। उसने कृषि और व्यापार की उन्नति के लिए प्रयत्न किया। नाप का पैमाना गजे सिकंदरी उसी के समय में प्रारंभ किया गया। उसने निर्धनों के लिए मुफ्त भोजन की व्यवस्था की। उसके समय में योग्य व्यक्तियों की एक सूची बनाकर प्रत्येक छह माह पश्चात उसके समक्ष प्रस्तुत की जाती थी। वह शिक्षित और विद्वान था। उसने स्वयं के आदेश में से एक आयुर्वेदिक ग्रंथ का फारसी में अनुवाद किया गया, जिसका नाम था फरहंगे सिकंदरी रखा गया। उसके समय में गायन विद्या के एक श्रेष्ठ ग्रंथ लज्जत सिकंदरी की रचना हुई। सिकंदर लोदी शहनाई सुनने का बहुत शौकीन था। वह गुलरुखी उपनाम से कविताएं भी लिखता था। तो आप सिकंदर लोदी से प्रश्न बनने की संभावना है। फरहंगे सिकंदरी किससे संबंधित ग्रंथ है? आयुर्वेद ग्रंथ है या नाम दे दे सुल्तान का तो सिकंदरी से समझ जाइएगा कि सिकंदर लोदी से। और लज्जत है सिकंदर शाही तो यहाँ भी नाम दिया हुआ है। यहाँ आपके पास एक ट्रिक है कि जहाँ पे सिकंदर लगा होगा सिकंदर लोदी है। और आगरे की स्थापना किस उद्देश्य से किया था? तो आप राजस्थान के शासकों पर उस पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए किया था। कब किया था? 1504 में। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में फिरोज शाह तुगलक की नहर योजना का विस्तृत विवरण मिलता है? सही उत्तर का आप चयन करें। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तारीख़ फिरोज शाही। निम्न तारीख़ फिरोज शाही से फिरोज शाह तुगलक की नहर योजना का विस्तृत विवरण मिलता है। इसे आइए इसके व्याख्या पर विचार करें। तारीख़ फिरोज शाही की रचना शम्स सिराज ने की थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे आप सही कर लें कि इससे आपके प्रश्न बनेंगे। तारीख़ फिरोज शाही शम्स सिराज ने इसकी रचना की थी और कब की थी? तुगलक के शासनकाल में। कब से? तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अठासी, जो फिरोज तुगलक का शासनकाल है। यहाँ से देखिए एक प्रश्न, तारीख़ फिरोज शाही की रचना किसने की? तो शम्स सिराज अफीफ ने की। और पुस्तक जो लिखी वह किसके शासनकाल में? फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में। और फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में का शासनकाल कब से कब तक है? तो तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अठासी ईस्वी। तो आप इसे तैयार रखिएगा। आइए आगे देखते हैं क्या दिया है। इस पुस्तक में कुल कितने अध्याय हैं? तो इस पुस्तक में कुल ग्यारह अध्याय ये भी तैयार रखिएगा, जिसमें से छठा अध्याय नहरों के निर्माण से संबंधित है। पीजीटी का जो एग्जाम हुआ है, जिस तरह प्रश्न अंदर से जाकर पूछा जा रहा है, कंफर्म है कि आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए इस बार परीक्षा में कि तारीख़ फिरोज शाही में कुल की पुस्तक में कितने अध्याय हैं, तो ग्यारह अध्याय है। उसमें नहर से संबंधित कौन सा अध्याय है, तो छठा अध्याय है। तो आप इसे ध्यान दीजिए, तैयार करिएगा। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित लेखकों में से किसे हुमायूं ने अमीर ए अखबार की उपाधि प्रदान की थी? सही उत्तर का चयन करें। आपके समक्ष ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। इसका सही उत्तर होगा ख्वांदामीर। ख्वांदामीर। आइए इसके व्याख्या पर विचार करें। इसका व्याख्या है, हुमायूं ने ख्वादामीर को अमीर ए अखबार की उपाधि दी। ख्वादामीर ने कानून ए हुमायूनी की रचना की, जिसे हुमायूंनामा भी कहा जाता है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसे देख लें कि अमीर ए अखबार की उपाधि तो दिया था ख्वादामीर को, तो ख्वादामीर के पुस्तक का क्या नाम है? तो उसका नाम है कानून ए हुमायूनी। यहाँ थोड़ा एक डाउटफुल होगा कि अगर इसको हुमायूं नामा कहा जाता है, लेकिन ऐसा नहीं पूछेगा, क्योंकि हुमायूं नामा की जो रचना हुआ था, आपका हुमायूं नामा जो है, ये हुमायूं नामा का रचना जो किया गया था वह की, की थी उसकी जो ये क्या बोलते हैं, हुमायूं की बहन थी गुलबदन बेगम, उसका नाम था गुलबदन, गुलबदन, गुलबदन बेगम, बदन बेगम जो थी हुमायूं की बहन थी, वो की थी हुमायूं नामा का रचना। तो आगे आइए प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? हसन निजामी, खजाइन उल फुतूह, इसामी फुतूह सलातीन, अमीर खुसरो मिफ्ताहु फुतूह, फिरोज शाह तुगलक फुतुहात फिरोज शाही। तो इसमें जो समझ मतलब सुमेलित नहीं है, तो इसामी की रचना है फुतूह सलातीन, ये सही है, ये भी सही है। अमीर खुसरो की रचना मिफ्ताह फुतूह, ये भी सही है। फिरोज शाह तुगलक की रचना है फुतुहात फिरोज शाही, ये भी सही है। तो इस प्रश्न के लिए जो उत्तर सही होगा, इस प्रश्न के लिए जो उत्तर सही होगा वह होगा हसन निजामी। हसन निजामी की पुस्तक का नाम खजाइन उल फुतूह नहीं है, यह खजाइन उल फुतूह जो है यह इसकी रचना नहीं है, इसकी रचना है हसन निजामी की, आ, इसका हसन निजामी की जो रचना है उसका रचना है ताजुल मासिर। हसन निजामी की रचना है ताजुल मासिर। आइए इसके व्याख्या पर विचार करें। खजाइन उल फुतूह के लेखक अमीर खुसरो हैं। उनकी अन्य रचनाएं इस प्रकार है: किरान उस सादेन, नासिका नूर सिपेहर, मिफ्ता उल फुतूह, तारीख दिल्ली तथा तुगलकनामा। अन्य सभी विकल्प सही सुमेलित है। तो ये तो अमीर खुसरो से संबंधित दिया है बार बार प्रश्न पूछने की वजह से, लेकिन इसामी के नाम, इसामी का जो हसन निजामी है वह कुतुबुद्दीन ऐबक के दरबार में था और उसके पुस्तक का नाम है ताजुल मासिर। आप उसे देख लीजिएगा, तैयार कर लीजिए। प्रश्न संख्या उनहत्तर है, निम्नलिखित विभागों में से कौन सा विभाग सल्तनत काल में मजलिस खलवत का भाग नहीं था? तो मजलिस खलवत का जो भाग नहीं था, जैसे बार खास था, दीवान इंसा था, दीवान बंदगान था। जैसा कि आप जानते हैं कि अमीर कोही मोहम्मद तुगलक द्वारा चलाया गया कृषि विभाग था, तो इसका सही उत्तर होगा जो वह होगा ऑप्शन सी, अमीर कोही। आइए इसकी व्याख्या को देखें। अमीर कोही विभाग दिल्ली सल्तनत में मजलिस खलवत का भाग नहीं था। इस विभाग की स्थापना मोहम्मद तुगलक ने की थी। इस विभाग का कार्य मालगुजारी वसूलना और जिस भूमि पर खेती न हो रही हो उसे खेती योग्य बनाना था। इस विभाग के कार्य को करने हेतु आर्थिक सहायता वजारत से मिलती थी। दीवान इंसा शाही पत्र व्यवहार और दीवान बंदगान दासों की देखभाल से संबंधित है। तो इसे देख लीजिए। आगे प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या प्रश्न संख्या है सत्तर। विजयनगर राज्य में आयंकर पुजारी था, स्थानीय प्रशासक था, सैन्य अधिकारी था, वित्त अधिकारी था। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, स्थानीय प्रशासक को आयंगर कहा जाता था। आइए इसके व्याख्या को देखें। आयंगर बारह अधिकारियों का समूह था जो विजयनगर साम्राज्य में गांवों का प्रशासन देखता था। विजयनगर साम्राज्य में केंद्र एवं गांव में संपर्क स्थापित करने के लिए महानायकाचार्य महानायकाचार्य नामक अधिकारी की नियुक्ति की गई थी। तो आयंकर कितने अधिकारियों का समूह था? तो बारह। आप इसे तैयार करिएगा। आइए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। महत्वपूर्ण तथ्य दिया हुआ है, आयंकरों के पद अनुवांशिक होते थे, यानी कि जो बारह आयंकरों का समूह था उनका पद जो होता था वो अनुवांशिक होता था। अपने अधिकार क्षेत्र में उनकी जिम्मेदारी थी कि शांति और सुरक्षा बनाए रखें और भूमि की बिक्री तथा करों का निर्धारण इन्हीं के अनुमति से हो सकता था। आप इसे तैयार रखिएगा। आइए प्रश्न संख्या इकहत्तर देखें। नानकार था, तो नानकार क्या था? कर मुक्त भूमि, कर भूमि ग्राम। तो इसका सही उत्तर जो है वह है ऑप्शन ए, कर मुक्त भूमि को नानकार कहा जाता था। आइए इसकी व्याख्या पर विचार करें। नानकार एक फारसी शब्द है जिसका अर्थ एक प्रकार की माफ़ी है, जिसके अनुसार जमींदार को कुछ जमीन की मालगुजारी नहीं देनी पड़ती थी। इस प्रकार की माफ़ी अवध के नवाबों के समय प्रचलित थी। तो समझ लीजिए, पूछा जा सकता है कि नानकार किस भाषा का शब्द है, तो फारसी भाषा का शब्द है। और इस प्रकार जो माफ़ी चलती थी मालगुजारी में, वो किस नवाबों के काल में चलती थी, किस प्रांत के, तो अवध के नवाबों में प्रचलित थी। आइए अगले प्रश्न के तरफ चलते हैं। सेवेंटी टू बहत्तर नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सूफी मत में चिश्तिया शाखा का संस्थापक था? ऑप्शन है शेख मोइनुद्दीन, ख्वाजा अबुल अब्दाल, शेख बहाउद्दीन अबुल अबुल जीव और ऑप्शन डी है ख्वाजा बहाउद्दीन। तो इसका सही उत्तर का आप चयन करें। इसका सही उत्तर होगा option B. Most important question है कि यहाँ से बार बार प्रश्न पूछता है चिश्तिया संप्रदाय से, क्योंकि जो सूफी की चिश्तिया संप्रदाय है भारत में बड़ा लोकप्रिय रहा और ये चिश्तिया शाखा धर्मनिरपेक्षता पर बल देता था, ये लोग धार्मिक कट्टर नहीं होते थे। तो यहाँ से प्रश्न आपसे बनेगा, आप याद रखिएगा कि भारत जो सूफी मत में चिश्तिया शाखा का संस्थापक जो था वह ख्वाजा अबुल अब्दाल था। आइए इसकी व्याख्या को देखें। भारत में चिश्तिया संप्रदाय के संस्थापक मोइनुद्दीन चिश्ती थे। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, आप इसे तैयार रखिएगा। भारत में वह जो इसके पहले प्रश्न पूछा गया था, अब्दाल जो थे, यह अबू अब्दाल, यह चिश्तिया शाखा के प्रथम संस्थापक थे, जबकि भारत में इसकी संस्थापक जो थे वो मोइनुद्दीन चिश्ती थे। और चिश्तिया संप्रदाय के बारे में दो मत है। कुछ विद्वानों का मानना है कि उसकी स्थापना ख्वाजा अबू अब्दाल चिश्ती ने की थी, परंतु कुछ विद्वानों के अनुसार इसकी स्थापना ख्वाजा अबू इस्माक शामी ने की थी। तो इसमें आप घबराने की बात नहीं है, इसकी स्थापना अबू अब्दाल चिश्ती और अबू इसहाक शामी चिश्ती दोनों में से जो मिले आप उसको चयन करेंगे प्रश्न में, प्रश्न के उत्तर में। आइए अगले इसके कुछ महत्वपूर्ण तथ्य दिए हुए हैं जिसे देखा जाए। शेख नासरुद्दीन चिराग ए दिलवी दिलहवी निजामुद्दीन औलिया के प्रमुख शिष्यों में थे। औलिया ने इन्हें अपना उत्तराधिकारी घोषित किया। तो ये भी याद रखिए, यहाँ से प्रश्न पूछेगा निजामुद्दीन औलिया के प्रमुख शिष्य जो उनका उत्तराधिकारी हुए, तो शेख नासरुद्दीन चिरागे देहलवी। अगला प्रश्न है, अगला दिया हुआ तथ्य, मोहम्मद बिन तुगलक की सिंध में मृत्यु के समय शेख नासरुद्दीन चिराग देहलवी उसके साथ थे, उन्होंने फिरोज को गद्दी पर बैठाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। तो यहाँ भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किसने फिरोज तुगलक को गद्दी बैठाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की? तो वह थे शेख नासरुद्दीन चिराग देहलवी। और ये शेख ना नासरुद्दीन चिराग देहलवी किसके शिष्य थे? तो यह थे निजामुद्दीन औलिया के। तो आइए अगला जो दिया हुआ है इसमें तथ्य, इन्होंने तौहीद ए वजूदी की रचना की थी। खैरुल मजालिस इनके कथनों का संग्रह है, जिसका एक नाम है मुलूफुजात। और चिश्ती संप्रदाय से प्रभावित होकर बंगाल के शासक हुसैन शाह ने अपना प्रसिद्ध सत्यपीर आंदोलन प्रारंभ किया था। तो ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि बंगाल के शासक हुसैन शाह ने अपना सत्यपीर आंदोलन की प्रेरणा किससे प्राप्त की? तो चिश्ती संप्रदाय से। अगला तथ्य दिया हुआ है, दक्षिण में चिश्ती सिलसिले की नींव शेख बहराउद्दीन गरीब ने रखी थी। ये भी पूछा जा सकता है, आप तैयार रखें। और शेख बुरहानुद्दीन ने दौलताबाद को अपना अस्थायी निवास स्थान बनाया। तो ये भी पूछा जा सकता है कि दौलताबाद को अपना अस्थायी निवास किसने बनाया, किस सूफी संत ने? तो शेख बुरहानुद्दीन। आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं। शेख बहाउद्दीन जकारिया संबंधित थे चिश्ती सिलसिला से, सुहरावर्दी सिलसिला से, फिरदौसी सिलसिला से, नक्शबंदी सिलसिला से। सही उत्तर है इसका बी, सुहरावर्दी सिलसिला से। आइए इसके व्याख्या को देखें। भारत में सुहरावर्दी पंथ की स्थापना शेख बहाउद्दीन जकारिया ने किया था। ये भारत में मुल्तान से आए और इस सिलसिले का प्रचार प्रसार किया। इन्होंने समकालीन राज्य की राजनीति में भाग लिया। नासिरुद्दीन कुबाचा एवं इल्तुतमिश के बीच मुल्तान के आधिपत्य के लिए संघर्ष चल रहा था। इसमें इन्होंने इल्तुतमिश का साथ दिया। तो इसकी व्याख्या को देखिएगा, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। आइए अगले देखें, कुछ महत्वपूर्ण तथ्य दिया है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य जो है, <clears throat> इल्तुतमिश ने शेख बहाउ बहाउद्दीन जकारिया को शेख उल इस्लाम की उपाधि प्रदान की थी और इसके बाद इनके बेटे सदरुद्दीन उत्तराधिकारी हुए। इन्होंने बलबन के बेटे मुहम्मद की पत्नी से विवाह किया। तो ये सब महत्वपूर्ण प्रश्न है कि किसने बलबन के बेटे मुहम्मद, जो कि उसका मंगोलों के आक्रमण के दौरान मारा गया था, उसके पत्नी से निकाह कौन किया था? तो उन्होंने कौन किए थे? तो ये किए थे सदरुद्दीन। और शेख बहाउद्दीन जकारिया को किस इल्तुतमिश ने किसकी उपाधि दिया था? तो शेख उल इस्लाम की उपाधि प्रदान किया था। आइए अगले प्रश्न की तरफ।
खानजादा बेगम बहन थी। खानदा खानजादा बेगम बहन थी। सही उत्तर है ऑप्शन ए बाबर की। आइए इसके व्याख्या पर विचार करें। खानजादा बेगम तैमूर राजकुमारी थी। वह उमर शेख मिर्जा की बड़ी पुत्री थी। यह बाबर की बड़ी बहन थी। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन बाबर की माता थी? तो बाबर की माता का नाम पूछा है, तो बाबर की माता का जो नाम है वह है कुतलुग निगार खां। आप इसे तैयार करें। पिता का नाम उमर शेख मिर्जा और बाबर के पिता का नाम उमर शेख मिर्जा और उसकी माता का नाम कुतलुग निगार खानम था। आइए देखें इसकी व्याख्या को। जहीरुद्दीन मुहम्मद बाबर का जन्म 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी को फरगना में हुआ था। इसके पिता का नाम उमर शेख मिर्जा तथा माता का नाम कुतलुग कुतलुग निगार खानम था। आइए इसके अगले प्रश्न को विचार करें। प्रश्न संख्या छिहत्तर सेवेंटी सिक्स है। निम्नलिखित में से किसको फारसी का होमर कहा गया है? तो ऑप्शन आपके समक्ष है, सही उत्तर का चयन करें। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फिरदौसी। इसे पूर्व का होमर या फारसी का होमर कहा गया है। आइए विचार करें। फिरदौसी को फारसी का होमर कहा गया है। वह महमूद गजनवी के दरबार का प्रमुख विद्वान था। उसकी प्रसिद्ध रचना शाहनामा है। उतबी, अलबरूनी और बैहाकी, यहाँ बैहारी दिया है, वो बैहाकी है। महमूद गजनवी के दरबार के प्रमुख विद्वान थे। इसे तैयार करिए, यहाँ से प्रश्न बन सकता है। प्रश्न संख्या सतहत्तर है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? पानीपत का द्वितीय युद्ध तेरह पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी, यह सही है। फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना की स्थापना पंद्रह सौ चौहत्तर और ये दिया है तीर्थ यात्रा कर बंद कर दिया जाना पंद्रह सौ तिरसठ और हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर। तो सब इसमें से ए सही है, पानीपत का युद्ध जो है पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था। सी सही है, तीर्थ यात्रा कर बंद कर दिया पंद्रह सौ तिरसठ में और हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है, जो सही सुमेलित नहीं है, वह है ऑप्शन बी फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना की स्थापना पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी पंद्रह सौ चौहत्तर में नहीं किया गया था। आइए इसकी व्याख्या देखें। अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी में 1575 में इबादत खाने की स्थापना कराई गई थी। 1578 ईस्वी में इसे अन्य धर्मों के धर्मावलंबियों के लिए खोल दिया गया। अन्य सभी विकल्प सही सुमेलित है। यहाँ से प्रश्न इस बार पीजीटी में बना था कि फतेह इबादत खाना की स्था की स्थापना कहाँ की गई है, तो स्थान का नाम पूछा था फतेहपुर सीकरी में। तो आप इस चारों को देख लें, यहाँ से ज़रूर एक दो प्रश्न आपको परीक्षा में मिल जाएगा। आइए प्रश्न संख्या अठहत्तर को देखें। निम्नलिखित में से कौन मुगल काल की एकमात्र महिला मंत्री थी?
जिसमें माहम अनगा को की अनगा, जीजा अनगा, सुल्तान बेगम। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए माहम अनगा। आइए इसकी व्याख्या पर विचार करें। अकबर की धाय माँ माहम अनगा मुगल काल की एकमात्र महिला प्रधानमंत्री थी। इतिहासकारों ने इस काल को जो 1560 से पंद्रह ईस्वी को पर्दा या पेटीकोट शासन, स्त्री शासन कहा है। आइए अगले प्रश्न पर विचार करें। प्रश्न संख्या उन्यासी है, जहांगीर काल में तगमा और मीर बहरी से आशय था। जहांगीर के विश्वासपात्र शहजादों के नाम, भूमि कर, नदी मार्ग की चुंगी। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, नदी मार्ग की चुंगी को तगमा और मीर बहरी कहा जाता था। ये इसके व्याख्या को देखें। जहांगीर काल में तगमा और मीर बहरी का आशय स्थल तथा नदी मार्ग की चुंगी से था। आइए अगले प्रश्न संख्या अस्सी को देखें। प्रश्न संख्या अस्सी है, नादिर उल अस्र की उपाधि किसने धारण की थी? उस्ताद मंसूर, अबुल हसन, अब्दुल फिजा, फिराक। तो इसका सही उत्तर है नादिर उल अस्र की उपाधि जो धारण किया था उस्ताद मंसूर। आइए इस प्रश्न की व्याख्या को देखें। जहांगीर का शासनकाल मुगल चित्रकला के विकास का युग था। जहांगीर ने उस्ताद मंसूर को नादिर उल अस्र तथा अबुल हसन को नादिर उज जमा की उपाधि दी। उस्ताद मंसूर पुष्पों एवं पशु पक्षियों के चित्रण में पारंगत थे। तो यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है कि एक तो पूछा ही है जहांगीर के शासनकाल में कौन सा स्थापत्य के लिए प्रसिद्ध था, किस कला के लिए, तो चित्रकला के लिए। और उस्ताद मंसूर को किसने नादिर उल अस्र की खिताब दिया था, तो जहांगीर ने। तथा नादिर उल जमा की उपाधि किसे दिया था, तो अबुल हसन को। और पशु पक्षियों के चित्रण में कौन पारंगत थे, तो उस्ताद महमूद। तो इस चीज़ों को याद रखिएगा, कुछ महत्वपूर्ण तथ्य दिया हुआ है जो दिया है जहांगीर ने मंसूर को नादिर उल अस्र की उपाधि दी, ये तो आपको पता ही हो गया है। अबुल हसन ने सम्राट के सिंहासन का चित्रण किया था जो तुजुक के जहांगीरी के मुख्य पृष्ठ पर लगा था। जहांगीर ने अबुल हसन को नादिर उज जमा की उपाधि दी थी। तो दो तो आगे दिया हुआ है, ये आप देख लें कि सिंहासन रोहण का चित्रण किसने किया था जो तुजुक के जहांगीरी के मुख्य पृष्ठ पर है, तो अबुल हसन। यह देख लीजिएगा। प्रश्न संख्या इक्यासी है, निम्नलिखित में से किसने स्वतंत्र गोलकुंडा राज्य को मुगल साम्राज्य में सम्मिलित किया? तो इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन बी औरंगजेब। आइए व्याख्या देखते हैं। सोलह सौ बावन ईस्वी में जब औरंगजेब दूसरी बार दक्षिण का सूबेदार नियुक्त किया गया तो उसने गोलकुंडा एवं बीजापुर के विरुद्ध आक्रमण नीति अपनाई, आक्रामक नीति अपनाई। संभवतः उसने इन दोनों राज्यों को विध्वंस भी कर दिया होता, किंतु दारा शिकोह के परामर्श पर शाहजहां द्वारा भेजे आदेश के अनुसार सोलह सौ छप्पन ईस्वी में गोलकुंडा व सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में बीजापुर के विरुद्ध युद्ध स्थगित कर उसे संधि करनी पड़ी थी। बादशाह बनने के बाद उसने अपनी इस अधूरी योजना को पूरा किया और गोलकुंडा सोलह सौ सतासी एवं बीजापुर सोलह सौ छियासी पर अभियान स्थापित किया। कहा जाता है कि औरंगजेब ने गोलकुंडा के किले को उसी तरह सोने की कुंजियों से खोला था जिस तरह अकबर ने असीरगढ़ के किले को खोला था। तो इस व्याख्या में कुछ महत्वपूर्ण बिंदुएं हैं, आप तैयार रखिएगा कि ये पूछा जा सकता है औरंगजेब ने गोलकुंडा और बीजापुर को कब हस्तगत किया या आधिपत्य में लिया। तो आप ट्रिक से याद करें, बीजापुर और गोलकुंडा, तो बीजापुर पहले करिए, बीजापुर छियासी, गोलकुंडा सतासी। और अब उसका काल याद ही है आपको जहांगीर के इसका औरंगजेब का, तो इसलिए उसमें भूलने की संभावना कम होगी। और यहाँ कि अक, अकबर ने किस किले को सोने की कुंजियों से खोला था, तो असीरगढ़ की। और औरंगजेब ने किसे खोला था सोने की कुंजियों से, तो गोलकुंडा को। आइए अगले प्रश्न को देखें। पैबाकी शब्द से तात्पर्य था मंदिर, कर, गांवों का समूह, भूमि। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी भूमि। आइए व्याख्या देखें। मुगल काल में पैबाकी शब्द से तात्पर्य भूमि था। मुगल शासनकाल में भूमि कर के आधार पर भूमि का विभाजन मुख्यतः दो भागों में किया गया था, खालसा जागीर, पैबाकी। तो पैबाकी के अंतर्गत आने वाली भूमि अस्थायी रूप से केंद्रीय नियंत्रण में रहती थी। मुगल काल में जागीरों के हस्तांतरण की एक आम प्रक्रिया बन गई थी। ऐसे हस्तांतरणों के समय वह भूमि केंद्र से की देखरेख में रहती थी और इस पैबाकी कहा जाता था। इसके अतिरिक्त कुछ कर्मचारियों को जब उनके बंधों बंधे कार्यों के अतिरिक्त कुछ अन्य कार्य सौंपे जाते थे तो उन्हें पारितोषिक स्वरूप कुछ जमीन दी जाती थी, जिस पर लागू कर को वे वसूल कर सकते थे। ऐसी भूमि को पैबाकी के अंतर्गत आती थी। तो पैबाकी भूमि से भूमि कर से संबंधित है। आइए प्रश्न संख्या तिरासी देखें। आगरा और फतेहपुर सीकरी दोनों लंदन से बड़े हैं, यह वक्तव्य किसने दिया था? सही उत्तर का आप चयन करें। सही उत्तर ऑप्शन सी राल्फ फिच। आइए व्याख्या देखें। राल्फ फिच पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में अकबर के शासनकाल में भारत आया। वह फतेहपुर सीकरी और आगरा पहुंचने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी था। उसने आगरा एवं फतेहपुर सीकरी नगरों को लंदन से भी बड़ा बताया है। आइए प्रश्न संख्या चौरासी देखें। प्रश्न संख्या चौरासी है, निम्नलिखित में से कौन अकबर के आदेश से लिखे गए मौलिक ग्रंथ हैं थे? तारीख अल्फी, अकबरनामा, आईने अकबरी, उपरोक्त सभी। तो सही उत्तर उपरोक्त सभी है। आइए व्याख्या देखें। तारीख अल्फी, अकबरनामा तथा आईने अकबरी तीनों ग्रंथ अकबर के आदेश से लिखे गए थे। आईन ए अकबरी अकबरनामा का ही तीसरा भाग है। बादशाह अकबर ने ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद को तारीख अल्फी के संकलनकर्ताओं में सम्मिलित किया था। इसे तैयार करें, यहाँ से प्रश्न बन सकता है। आइए प्रश्न संख्या पचासी देखें, अमल ए सालेह का लेखक कौन था? तो अमल ए सालेह का लेखक मोहम्मद सालेह था। यहाँ सही उत्तर ऑप्शन ए है। अमल ए सालेह का नाम मोहम्मद सालेह है। आइए व्याख्या देखें। अमल ए सालेह नामक पुस्तक के लेखक मोहम्मद सालेह थे। आइए प्रश्न संख्या छियासी देखें। बाबर ने अपनी आत्मकथा स्मरण संस्मरण को किस भाषा में लिखा? तो आप सही उत्तर का चयन करें, आपके समक्ष प्रस्तुत है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी तुर्की। आइए इसकी व्याख्या को देखें। बाबरनामा तथा तुजके बाबरी अथवा तुजके बाबरी मुगल सम्राट बाबर की चगताई तुर्की भाषा में लिखी कथा है। अब्दुल रहीम खान खाना ने इसका फारसी अनुवाद किया। इसके अतिरिक्त बाबर द्वारा रचित तुर्की में पद्य रचनाओं का संकलन दीवान में किया गया है। तो यहाँ यह तैयार रखिएगा आप कि यह तुर्की भाषा में लिखा गया था और इसका अरबी फारसी में अनुवाद किसने किया? फारसी में तो अब्दुल रहीम खान खाना ने किया। और दीवान किसके पद्य रचनाओं का संकलन है? तो बाबर के। तैयार कर लीजिएगा। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलें। 87 प्रश्न है कि पादशाहनामा के लेखक कौन थे? इस बार ये पीजीटी में भी पूछा था। जहांगीर, मोहम्मद अमीन कजनवी, उमर, गुलबदन बानो। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी मोहम्मद अमीन कजवीनी। यही सेम प्रश्न इस बार पीजीटी 2021 में पूछा हुआ है, तो आप इसे तैयार करें। आइए प्रश्न देखें इसके व्याख्या को। शाहजहां ने सर्वप्रथम अपने शासन के आठवें वर्ष में मोहम्मद अमीन कज़वीनी को अपने शासन काल के इतिहास को लिखने का आदेश दिया। कजवीनी ने दो वर्ष के पश्चात शाहजहां ने इतिहास लिखने से रोक दिया और इस कार्य के लिए अब्दुल हमीद लाहौरी को नियुक्त किया। अब्दुल हमीद ने इस ग्रंथ अपने ग्रंथ का नाम पादशाहनामा ही रखा। तीसरे पादशाहनामा को मोहम्मद वारिस ने लिखा। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। रोहसात रोहतास दुर्ग का निर्माण हुआ था, तो आप सही उत्तर का चयन करें। सही उत्तर है ऑप्शन ए शेर शाह के शासनकाल में। रोहतास किले का निर्माण शेर शाह के शासनकाल में हुआ था। आइए ऑप्शन प्रश्न संख्या नवासी देखें। मराठा प्रशासन में गांव का लेखपाल कहलाता था देसाई, कुलकर्णी, सिलेदार, पटेल। तो इसका जो सही उत्तर होगा, सही उत्तर का आप चयन करें। सही उत्तर है इसका ऑप्शन बी कुलकर्णी। मराठा प्रशासन में गांव का लेखपाल कहलाता था कुलकर्णी। आइए अगले प्रश्न की तरफ देखें। व्याख्या में वही है, लेखपाल दिया हुआ है। प्रश्न संख्या नब्बे है कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति हुई किस संधि से? तो सही उत्तर है ऑप्शन बी मद्रास की संधि से। सॉरी, मद्रास नहीं, यहाँ पे है मंगलौर की संधि। दोनों म म से है तो यहाँ थोड़ा कंफ्यूजन बरकरार हो गया है। यहाँ पे जो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति हुई थी वह हुआ था आपका, यहाँ पे मंगलौर की संधि दिया हुआ है, मंगलौर की संधि से हुआ था, मंगलौर की संधि से। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलें। यहाँ देखें जो इसका दिया हुआ है कि द्वितीय व्याख्या, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी चौरासी के समाप्ति मंगलौर की संधि सत्रह सौ चौरासी के साथ हुई, जिसके आधार पर दोनों पक्षों ने एक दूसरे के भूभाग वापस कर दिए। इस दौरान गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग था। तो यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। आइए प्रश्न संख्या इक्यानवे देखें कि राजा महाराजा रणजीत सिंह ने विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था। सही उत्तर का आप चयन करें। नादिर शाह, जमान शाह, दोस्त मोहम्मद से, शाह शुजा से। सही उत्तर का चयन आप करें। सही उत्तर है ऑप्शन डी शाह शुजा से। आइए इसकी व्याख्या को देखें। 1800 ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली का पौत्र शाह शुजा काबुल की गद्दी पर बैठा, परंतु उसके भाई शाह महमूद ने शक्तिशाली बरकजई सरदारों फतेह खां और दोस्त मोहम्मद की सहायता से उसे 1809 ईस्वी में विस्थापित कर दिया तथा स्वयं कश्मीर और पेशावर पर अधिकार कर लिया। इसी अवसर पर शाह शुजा ने काबुल का राज्य प्राप्त करने के लिए रणजीत सिंह से सहायता मांगी और उन्हें कोहिनूर कोह-ए-नूर हीरा भेंट किया जो विश्व प्रसिद्ध है। आइए प्रश्न संख्या बानवे देखें। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के नेता जिन्हें पकड़ा गया वह फांसी पर चढ़ा गया दिया गया था, वह कौन थे? तो 1800 इसका सही उत्तर जो होगा वह सही उत्तर है ऑप्शन ए तांत्या टोपे को। आइए इसकी व्याख्या को देखें। तांत्या टोपे के उनके एक विश्वसनीय मित्र मान सिंह ने उन्हें धोखा देकर उस समय पकड़वा दिया जब वे पारो के जंगल में अपने कैंप में शयन कर रहे थे। यहाँ से उन्हें पकड़कर शिवपुरी लाया गया और सैनिक अदालत में उन्हें 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ को फांसी दे दी गई। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। मद्रास हिंदू एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? तो मद्रास हिंदू एसोसिएशन के संस्थापकों का चयन करें आप। इसका सही उत्तर है option B Annie Besant. Madras Hindu association नामक दो संस्थाएँ गठित हुई थी। प्रथम Madras Hindu social reform association, Madras सामाजिक सुधार संघ, जिसकी स्थापना वीरेशलिंगम पंतुलु ने और अठारह सौ बानवे ईस्वी में की थी और यह एक सामाजिक शुद्धता आंदोलन था, जबकि दूसरा मद्रास हिंदू एसोसिएशन, मद्रास हिंदू संघ, जिसकी स्थापना एनी बेसेंट द्वारा वर्ष 1904 में की गई थी। आइए प्रश्न संख्या चौरानवे देखें। बंगाल में धर्म सभा का संस्थापक कौन था? सही उत्तर का चयन करें। राजा राम मोहन राय, राधाकांत देव, देवेंद्र नाथ टैगोर, केशव चंद्र सेन। सही उत्तर है ऑप्शन बी, राधाकांत देव ने बंगाल में धर्म सभा की संस्थापना किया था। आइए अगले प्रश्न को पंचानवे को देखें। भारतीय सांस्कृतिक पुनर्जागरण की मुख्य विशेषता थी, तो इसका सही उत्तर का चयन करें। दार्शनिक नई विचारधारा का विकास, नई क्षेत्रीय भाषा का जन्म, शोध आधारित विगत इतिहास एवं पुरातन का अध्ययन, लेखन के अन्य स्वरूपों के अध्ययन एवं उपन्यास का विकास। तो इसका सही उत्तर है जो विशेषता थी वह थी ऑप्शन ए, दार्शनिक विचारधारा का विकास। आइए उसके अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या छियानवे है, निम्नलिखित स्थानों में से किसने किसमें थियोसोफिकल सोसाइटी के मुख्यालय की स्थापना की गई? सही उत्तर का आप चयन करें। अडयार, कलकत्ता, लखनऊ, पूना। सही उत्तर ऑप्शन ए अडयार। आइए अगले प्रश्न पे चलें, व्याख्या थोड़ी विचार कर लें। तो थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना एक रूसी महिला मैडम एच पी ब्लावेट्स्की, अमेरिकी सैनिक अधिकारी कर्नल अल्काट, विलियम क्वान जज एवं अन्य द्वारा 1875 ईस्वी में न्यूयॉर्क स्थान पर सोसाइटी का मुख्यालय किया गया था और अठारह में मद्रास के पास अडयार पे इसका स्थापना किया गया था। इसका प्रमुख उद्देश्य प्राचीन हिंदू धर्म के लोगों में आत्मविश्वास को जगाना था। आइए अगले प्रश्न पे बात करें। हंटर कमीशन में विकास पर बल दिया गया था। जैसा कि हंटर कमीशन शिक्षा के क्षेत्र में अठारह में आया था, इसका प्रमुख जो विशेष बल था प्राथमिक शिक्षा पर था। आइए इसके अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न संख्या अठारह सौ अंठानवे है। अठारह सौ इक्यासी का प्रथम फैक्ट्री अधिनियम मुख्यतः संबंधित था बाल मजदूर से, स्त्री मजदूर से, वयस्क मजदूर से तथा दुर्घटना की स्थिति में मजदूरों की क्षतिपूर्ति से। सही उत्तर है ऑप्शन ए बाल मजदूर से। आइए अगले प्रश्न के तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या निन्यानवे, इसके व्याख्या को देख लें। प्रथम कारखाना अधिनियम इक्यासी जो था यह बाल श्रमिकों के संरक्षण से संबंधित था और दूसरा कारखाना अधिनियम जो अठारह सौ इक्यानवे में आया वह स्त्रियों से स्थिति से संबंधित था। प्रश्न संख्या निन्यानवे देखा जाए, प्राचीन स्मारक परिरक्षण समिति किस वायसराय के काल में पारित हुआ? सही उत्तर का आप चयन करें। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी लॉर्ड कर्जन। आइए व्याख्या को देखें। प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम 1904 के द्वारा कर्जन के समय में किया गया था। प्रश्न संख्या 100 देखें, इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो सही उत्तर है एनी बेसेंट। और यही प्रश्न अगर पूछे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी तो सरोजिनी नायडू होगा। यही व्याख्या में इसके दिया हुआ है। आइए आगे देखते हैं। प्रश्न संख्या 101 है, कि निम्नलिखित में से किसने सती प्रथा को समाप्त किया? तो आप जानते होंगे सही उत्तर है option B Lord William Bentinck. आइए अगले प्रश्न की तरफ चलें। वही दिया, आप सती प्रथा के विषय में जानते हैं, राजा राम मोहन राय के सहयोग से किया था। अठारह सौ उनतीस के नियम सत्रह सत्रह द्वारा विधवाओं को जनाना अवैध घोषित कर दिया गया था। अब कर दिया, जलाना जो था अवैध घोषित कर दिया गया। यही सती प्रथा का अंत किया गया अठारह सौ उनतीस के नियम सत्रह के अंतर्गत। और यह नियम बम्बई और मद्रास में भी, बंगाल के अलावा अठारह सौ तीस में बम्बई और मद्रास में भी लागू किया गया था। प्रश्न संख्या एक सौ दो है, किसने राष्ट्र को चतुर्मुखी विकास, बहिष्कार, स्वदेशी स्वराज्य और राष्ट्र के लिए शिक्षा दिए? तो यह प्रश्न का उत्तर है दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी ने राष्ट्र को चतुर्मुखी बहिष्कार का कार्यक्रम, बहिष्कार, स्वदेशी स्वराज्य और राष्ट्रीय शिक्षा दिए। आइए व्याख्या में दिया हुआ है कि दादा भाई नौरोजी चार में दादा भाई नौरोजी भारत के लिए स्वशासन स्वराज शब्द की मांग की और छः में कलकत्ता में कांग्रेस के अधिवेशन में इन्होंने स्वदेशी आंदोलन, बहिष्कार आंदोलन, राष्ट्रीय शिक्षा और स्वशासन से संबंध चार प्रस्ताव पारित किया। तो यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, आप तैयार करें। प्रश्न संख्या 103 है, सर माइकल ओ डायर को किसने मारा था? तो सही उत्तर है ऑप्शन डी सरदार उधम सिंह ने। आइए इसकी व्याख्या पर विचार करें। तो मार्च 1940 में पंजाब के क्रांतिकारी नेता उधम सिंह ने जलियांवाला बाग के नरसंहार का बदला लेने के लिए इस हत्याकांड के समय पंजाब के गवर्नर रहे सर माइकल ओ डायर की लंदन में हत्या कर दी, जिसके लिए उन्हें गिरफ्तार कर मृत्युदंड दे दिया गया। तो यह जलियांवाला बाग के हत्यारोपी जो हत्या का आदेश दिया था माइकल ओ डायर की हत्या उधम सिंह ने किया था। आइए प्रश्न संख्या 104 देखें। निम्न में से कौन भारत में प्रथम मुद्रालय लाए थे? यानी कि मुद्रालय मतलब प्रिंटिंग प्रेस कौन लाए थे? तो ऑप्शन सी होगा पुर्तगाली लाए थे। तंबाकू भी पुर्तगाली ही लाए थे। आइए अगले प्रश्न पे चलें। 105 नंबर प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में कहाँ पर असहयोग के विचार का उद्भव हुआ? तो इसका जो सही उत्तर होगा वह होगा ऑप्शन ए 1920 में। 1920 के बम्बई के खिलाफत सम्मेलन पे असहयोग के विचार का उद्भव हुआ, यही व्याख्या में दिया हुआ है। आइए 106 नंबर प्रश्न देखें कि वर्ष 1905 में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना कहाँ हुई थी? तो सही उत्तर है ऑप्शन सी पूना में। इसके संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक थे गोपाल कृष्ण गोखले। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या 107 है कि अखिल भारतीय कर्मचारी एवं किसान दल कब अस्तित्व में आया था? 26 में, 1926, 1928, 1930, 1931। सही उत्तर है ऑप्शन बी 1928 में। आइए व्याख्या को देखें। अखिल भारतीय कर्मचारियों किसान दल दिसंबर 1928 में अस्तित्व में आया। आइए प्रश्न संख्या 108 को देखें, असहयोग आंदोलन से, सविनय अवज्ञा आंदोलन से, भारत छोड़ो आंदोलन से, बंगाल विभाजन विरोधी आंदोलन से कार्लाइल सर्कुलर संबंधित था। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, बंगाल विभाजन विरोधी आंदोलन से। यही व्याख्या दिया हुआ है बंगाल विभाजन का, जो 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन दिया ने किया था। यह हिंदू मुस्लिम में एकता को भंग करने के लिए। प्रश्न संख्या 109 है, निम्नलिखित को काल क्रमानुसार लगाते हुए नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करें। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, दांडी मार्च, पूना पैक्ट और गांधी इरविन समझौता। तो इसका जो सही उत्तर होगा, अगर आप देखें तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन है, पूना पैक्ट है, गांधी इरविन समझौता है। तो सबसे पहले गांधी इरविन समझौता होगा फोर, फिर दूसरा होगा आपका दांडी मार्च, नहीं फिर पहला होगा फोर का पहला। आइए इसका देखते हैं सही उत्तर क्या दिया हुआ, बी दिया दो नंबर, यानी दांडी मार्च पर सही कालक्रम आपके समक्ष यहाँ दिया हुआ है व्याख्या में कि दांडी मार्च 12 मार्च 1930, गांधी इरविन समझौता पाँच मार्च 1931, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 और पूना पैक्ट 24 सितंबर 1932। तो सही कालक्रम आप देख लें, इस आधार पे आप इसका चयन कर लें। बी ऑप्शन सही है। दूसरा यानी दांडी मार्च, चौथा दिया हुआ है यानी गांधी इरविन समझौता, फिर पहला दिया हुआ है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन और फिर तीसरा दिया हुआ है पूना पैक्ट। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलें। प्रश्न संख्या ग्यारह है, निम्नलिखित को उनके कालक्रम अनुसार लगाना था, ये भी लगाना है। केंद्रीय असेंबली में बम फेंका जाना, सैंडर्स का मारा जाना, सरदार भगत सिंह को फांसी, चंद्रशेखर आज़ाद की मृत्यु। तो आइए इसका सही उत्तर देखें। तो सबसे पहले है सैंडर्स का मारा जाना 17 दिसंबर 1928, दूसरा है केंद्रीय असेंबली में बम फेंका जाना 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस और चंद्रशेखर आज़ाद की मृत्यु 27 फरवरी 1931, सरदार भगत सिंह को फांसी दिया जाना 23 मार्च 1931। तो ये सही कालक्रम ऑप्शन सी सही है इसका। आइए अगले प्रश्न की तरफ चलें। 111 बंगाल विभाजन के दिन को राखी दिवस के रूप में मनाने का आह्वान किसने किया था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए रविन्द्रनाथ टैगोर ने। कर्जन ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा की तथा यह 16 अक्टूबर 1905 से विभाजन प्रभावी हो गया। ये डेट को आप याद रखिएगा, महत्वपूर्ण बिंदु है। बंगाल विभाजन के दिन पूरे बंगाल में शोक दिवस के रूप में मनाया गया। रविन्द्रनाथ टैगोर के सुझाव पर विभाजन के दिन संपूर्ण बंगाल में राखी दिवस के रूप में मनाया गया और लॉर्ड हार्डिंग सेकंड के समय 1911 में विभाजन रद्द कर दिया गया था। तो तीन महत्वपूर्ण तीन महत्वपूर्ण फैक्ट है, इसे आप तैयार कर लीजिएगा। प्रश्न संख्या आपका एक सौ बारह है, दांडी कहाँ पर स्थित है? तो बलसाड, नवसारी, पोरबंदर, भावनगर। तो दांडी जो है अहमदाबाद के नवसारी जिला में है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी नवसारी, यही व्याख्या में दिया हुआ है। आइए इसके 113 नंबर प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न संख्या 113 है, किस घटना के बाद रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि त्याग दिया था? तो यह जलियांवाला बाग हत्याकांड के उपलक्ष्य में। आइए देखते हैं, ऑप्शन बी सही है। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला बाग हत्याकांड, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को बैसाखी के अमृतसर जलियांवाला बाग कांड में जो सभा हो रही थी, तीन सौ उन्यासी लोग ये लोग गए थे, मारे गए थे। सरकारी आकलन, हंटर कमीशन बना था और इसका जो नाइटहुड की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने त्याग दिया था। प्रश्न संख्या एक सौ चौदह है, खुदाई खिदमतगारों का नेता कौन था? तो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी अब्दुल गफ्फार खां। आइए व्याख्या देखें। उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खां के नेतृत्व में खुदाई खिदमतगर इन्हें लाल कुर्ती दल के नाम से भी जाना जाता है। आइए इसके अगले प्रश्न पर कि चलते हैं कि आज़ाद हिंद फौज का प्रथम सेनापति कौन था? तो सही उत्तर option C captain Mohan Singh. ये आज़ाद हिंद फौज के प्रथम सेनापति थे। आज़ाद हिंद फौज का गठन वर्ष 1942 में कैप्टन मोहन सिंह ने किया था। आइए प्रश्न संख्या 116 को देखें। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो सही उत्तर होगा option B J B Kripalani. Bharat विभाजन के समय जे बी कृपलानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। यह तेईस नवंबर 1946 में मेरठ कांग्रेस के अधिवेशन में अध्यक्ष बने और नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस तक अध्यक्ष रहे। 117 प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या 117 है, निम्न में से कौन बॉम्बे क्रॉनिकल का प्रकाशक था? तो सही उत्तर इसका होगा फिरोज शाह मेहता। फिरोज शाह मेहता बॉम्बे क्रॉनिकल के प्रकाशक थे। फिरोज शाह मेहता ने 1912 में बॉम्बे क्रॉनिकल का प्रकाशन किया था। प्रश्न संख्या एक सौ, प्रश्न संख्या जो है 118 है, अनहैप्पी इंडिया पुस्तक के लेखक हैं। तो इसके लेखक है लाला लाजपत राय। आइए व्याख्या देखें। अनहैप्पी इंडिया पुस्तक के लेखक लाला लाजपत राय थे। प्रश्न संख्या 119 है, समाचार इंडियन मिरर के संपादक थे। इंडियन मिरर के संपादक थे तो इसका सही उत्तर है option D S N Sen. आइए इसके व्याख्या पर विचार करें। समाचार पत्र इंडियन इंडिया मिरर, कहीं कहीं इंडियन मिरर देता है इसलिए आप कंफ्यूज मत होइएगा। इंडियन मिरर अठारह सौ इकसठ ईस्वी में कलकत्ता के मनमोहन घोष और देवेंद्र नाथ टैगोर द्वारा प्रकाशित किया गया था। इसके इंडियन मिरर के संस्थापक नरेंद्र नाथ सेन यानी एस एन एन सेन थे। आइए अगले प्रश्न के और लास्ट प्रश्न के तरफ चलते हैं। प्रश्न संख्या 120 है, पुस्तक At the feet of Mahatma Gandhi के लेखक थे राजेंद्र प्रसाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू, विनोबा भावे, सरदार वल्लभ भाई पटेल। सही उत्तर होगा option A, doctor Rajendra Prasad. At the feet of Mahatma Gandhi के लेखक थे। आइए इसके व्याख्या को देखें। इसका व्याख्या है पुस्तक at the feet of Mahatma Gandhi, at the feet of Mahatma Gandhi के लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तो इस प्रकार मित्रों, हम लोगों का 120 क्वेश्चन 2017 के जीआईसी इतिहास विषय का यह साल प्रश्न पत्र था। अब इसके बाद फिर अगले प्रीवियस ईयर पेपर जो है उसको लेकर फिर मिलेंगे। आप लोग चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, जैसे कि आपको जैसे मैं वीडियो डालूँ आपको मिल सके। तो इसी के साथ अब चलते हैं अगले टॉपिक के साथ, अगले वीडियो और अगले पेपर के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।